इस मसले को रोकने के लिए भरपूर प्रयास किया है आज भी मामला सुप्रिम कौट में है कि समिधान की मर्यादाओं में हम इसका समाधान करेंगे अयुध्या में राममंदिर बाबरी मस्जिद विवाद से जुड़ा केस अदारत में 1950 से चड़ रहा है किसे भी विवाद को सुलजाने के लिए साथ दशक बहुत लंबा समय होता है सतर साल में पीडियां बदल जाती है लोग बदल जाते है और तो और देश की सियासत भी बदल जाती है लेकिन इस देश में राममंदिर विवाद का कोई हल आस तक नहीं निकल सका है सुप्रीम कोट के मुख्य नियाएधी शरंजन गोगोई के नितरित्म में तीन नए जज़ों की बेंचिस मामले पर चार जनवरी को सुनवाई करेगी कोट में इस मामले में सुनवाई कब होगी इस पर चार जनवरी को फैसला होगा ऐसे में क्या सालों पुराने इस मामले का फैसला 2019 में आएगा या फिर अभी और इंतजार करना पड़ेगा ये बड़ा सवाल होगा जिसका जवाब 2019 में आएगा या नहीं इस पर भी सवाल है मैं कॉंग्रेस के साथियों से विशे सुप से बिंति करता हूँ देश की शांती सुरक्षा भाईचारे के लिए आगरह करता हूँ कि वे उनके अपने वकीलों को कॉट के अंदर इस मसले में रुकावट द्रालने वाले एजंडा से बहार निकाले रुकावटे न करें और सभी वकील बित्रा जो भी कॉंग्रेस से जुड़ी हुए है जो इसको रोकने के लिए कोशिश कर रहे हैं वो भी कॉंट में जाकर के जल्दी से जल्दी न्याईत प्रक्रिया पूरी हो उसमें हम बन लगाए बता दे कि आयोध्या राममंदिर बाबरी मस्जिद की जमीन के मालिकाना हक को लेकर चल रहे विवाद लंबे समय के बाद इलाहबाद हाई कोट की लखनव बेंच ने 30 सितंबर 2010 को फैसला दिया था हाई कोट ने विवादित भूमी को तीन हिस्सों में बाटने का फैसला सुनाया था कोट ने तीनों पक्षों रामलिला निर्मोही अखाड़ा और सुन्नी वक्ष बोर्ड में 2.771 जमीन को बराबर बाटने के आदेश दिये थे हाई कोट के इस फैसले के खिलाफ हिंदू महसबा और सुन्नी सेंटरल वक्ष बोर्ड ने सुप्रीम कोट में याची का दायर कर दी थी इसके बाद से आयोध्या रामबंदिर बाबरी मजजिद जमीन के मालिकाना हक का मुकदमा सुप्रीम कोट में अटका हुआ है हाला कि इस साल दशको पुराने मामले में सुप्रीम कोट सुनवाई करेगा आयोध्या विवाद को सुलजाने के लिए नेताओं से लेकर अदालोतों तक बहुत सी कोशिशे की जा चुकी है लेकिन अभी तक कोई नतीजा नहीं निकाला जा सका है ऐसे में सारी उमीद सुप्रीम कोट से लगी है इस मामले के फैसले के लिए चारो और से आवाज उठ रही है जो भी फैसला कोट करेगा उसको मनना पड़ेगा तो कि हिंदुस्तान के अगर नागरिक हो तो कोट की बात मनना पड़ेगा दरसल ऐसा माना जाता है कि साल 1528 में आयोध्या में एक ऐसी जगहा पर बाबरी मस्जित का निर्मान किया गया जिसे हिंदु भगवान राम का जन्मस्थान मानते है कहा जाता है कि विवादि जगह पर मस्जित मुगल बादशा बाबर के समय उसके सेनापती मीर बाकी ने बनवाई थी इस लिहास से ये 500 साल पुराना मामला है पहली बार आजादी के बाद 1950 में ये अदालत मौचा इसके बाद से अभी तक फैसले का महद इंतसार हो रहा है ऐसे में मामला देश की सबसे बड़ी अदालत में है और सुनवाई की तारीक भी ना इस साल के साथ दस तक दे रही है